कि ज्ञानवापी हम लोगों का है, हमारे को दे दो, उन्होंने नहीं माना। आज जांच आ रही है, जब जांच में साफ पाया जा रहा है वो निकल रहा है। अभी तो ऐसे कितने आप खोदोगे तो वहां से रामलला और कृष्णलला निकलेंगे। मूर्तियां वो खंडित की हुई हैं, आज उसके अवशेष निकल रहे हैं। वो खुद बयां कर रहे हैं कि यहाँ मंदिर था। आज आप बताइए ना, आपने किसी मस्जिद में आपने देखा है शंख और घंटी और चक्र? किसी मस्जिद में शंख, घंटी और चक्र का कोई प्रतीक नहीं होता। चक्र, घंटी और शंख ये केवल सनातन का है।
अब राहुल गांधी को कहे जो हमारे इष्ट देव श्री राम लला के सारे वंशज हैं हम, उनका उन्होंने नोटिस एक्सपायर कर दिया, तो हम क्या कहे? मैं एक ही बात कहना चाहूँगा, मोदी योगी राम के और वही हमारे काम के।
हाँ, ऐसी जरूरत है, ऐसे ही पाँच साल और सरकार बन गई, यूपी में काम कर दी तो दिल्ली हम नहीं आएंगे कभी भी जीवन में।
हाँ। अच्छा, ऐसा क्यों?
हाँ, क्योंकि सब चीज की सुविधा वहाँ हो गई है, ऐसी कोई सुविधा नहीं, सब चीज का बिजनेस से लेकर गाड़ी घोड़ा वालों को लेकर सब लोग का सुविधा हो गई है इसमें।
शिव जी की पूजा होनी शुरू हो गई है, मथुरा की बारी है।
अच्छा, मथुरा की बारी है।
हाँ बिल्कुल, अब बीजेपी सरकार आएगी अब के लोकसभा में।
नमस्कार दर्शकों, आपने देखना चालू कर दिया The news15 और मैं हूं आपके साथ सक्षम तिवारी। इस वक्त हम मौजूद हैं bageshwar baba dham के उस भव्य दरबार में, जिसके बारे में आपने काफ़ी सुना होगा, काफ़ी चर्चाओं में आपने देखा भी होगा। आप मेरे ठीक पीछे देख सकते हैं कि यहाँ पर कितने भव्य तरीके से ये दरबार सजाया गया है और यहाँ पर तीन दिन की कथा हो रही है और यहाँ पर दूर दूर से यहाँ पर लोग आए हैं और हम उनसे जानेंगे कि वो कहाँ से आए हैं और उनसे उनसे बातचीत करेंगे। और यहाँ का पूरा आपको एक बार नज़ारा दिखा दें कि आप देख सकते हैं जहाँ जहाँ तक नज़र जा रही है वहाँ वहाँ तक bageshwar baba धाम के भक्त नज़र आ रहे हैं। बहुत दूर दूर से लोग आए हैं केवल एक झलक पाने के लिए, केवल एक दर्शन लेने के लिए कि bageshwar baba पास से कैसे दिखते हैं, एक बार उनकी झलक मिल जाए, एक बार उनके दर्शन हो जाए। यहाँ पर हमारे साथ काफ़ी लोग भी मौजूद हैं, हम उनसे बातचीत करेंगे। जी सर, कहाँ से आए हैं?
मैं तो यही बगल में ही सोनिया बिहार से आया हूँ।
अच्छा अच्छा, तो जिस हिसाब का माहौल है bageshwar dham में इस समय, तो क्या लगता है कि आने वाले समय में, जैसा कि अभी राम मंदिर भी बना है और अब कल ज्ञानवापी का भी फैसला आ गया है, उसको कैसे देखते हैं?
देखिए, राम मंदिर का फैसला आना ही था और राम मंदिर हमारे पक्ष में था। राम मंदिर हमारी आस्था का प्रश्न है और ये सवा सौ करोड़ हिंदुओं की आस्था का प्रश्न है। वो तो पहले से फाइनल था। राम मंदिर वहाँ प्रभु श्री राम लला का जन्म हुआ था। bageshwar dham आज सरकार हमारे क्षेत्र में आए हुए हैं। हम लोगों के लिए बहुत सौभाग्य की बात है कि ऐसे संत महात्मा, आज आप देखिए कि लाखों की भीड़ है यहाँ। जितने लोग यहाँ हैं उससे अधिक लोग आपको देखिए कि पुश्ते पे हैं, कहीं इधर उधर घूम रहे हैं। बहुत अच्छा है, राममयी हो चुका है पूरा, हनुमंत कथा चल रही है। बड़े सौभाग्य की बात है कि हमारे क्षेत्र में, हमारे प्रांगण में माननीय श्रीमान धीरेन्द्र महाराज जी आए हैं और बहुत अच्छा लग रहा है हम लोगों को देख करके। ज्ञानवापी का फैसला है, उसका स्वागत करते हैं हम लोग, बहुत अच्छी बात है। ज्ञानवापी पहले भी हम लोगों ने कहा कि ज्ञानवापी हम लोगों का है, हमारे को दे दो, उन्होंने नहीं माना। आज जांच आ रही है, जब जांच में साफ पाया जा रहा है वो निकल रहा है। अभी तो ऐसे कितने आप खोदोगे तो वहां से रामलला और कृष्णलला निकलेंगे।
जी।
ये तो अभी शुरुआत है, ये तो शुरुआत है।
अच्छा, शुरुआत है।
अभी आप एक एक जगह का ये सिर्फ खाली परीक्षण करने का एक बार अनुमति दे दें तो आप जितने भी औरंगजेब बाबर ने जो भी आक्रांताओं ने मंदिर तोड़ करके जो मस्जिद और इन्होंने अपने अपने जो स्थल बनाए हैं उनको अगर तोड़ा जाएगा तो ऐसे पता नहीं कितने रामलला प्रकट होंगे, कितने शिवलिंग निकलेंगे, कितने रामलला आएंगे, कितने कृष्ण लला आएंगे। हम लोगों की धरतियों पे इन लोगों ने ऐसे तोड़ करके बनाया है, आज वो सब आ रहा है, सामने आ रहा है। उसमें कोई प्रत्यक्ष को प्रमाण की कोई जरूरत नहीं होती, आज सामने आ रहा है सब कुछ।
पर अगर अगर हम बात करें वहाँ के जो मुस्लिम पक्ष की, तो वो कह रहे हैं कि जो वो मूर्तियाँ हैं वो खंडित पाई गई, तो वहाँ पूजा कैसे हो सकती है?
नहीं, खंडित पाई गई आज की बात तो है नहीं, ये कोई आज की बात तो है नहीं कि आज अभी की बात है कि अभी वहाँ मूर्ति रखा हो, प्राण प्रतिष्ठित किया गया हो और वो खंडित हो गई।
जी।
सैकड़ों हजारों वर्ष पहले जब इस देश में, हमारे देश में मुगल आक्रांता आए तो उस समय की वो खंडित की हुई मूर्तियां हैं, मूर्तियां वो खंडित की हुई हैं, आज उसके अवशेष निकल रहे हैं। वो खुद बयां कर रहे हैं कि यहाँ मंदिर था। आज आप बताइए ना, आपने किसी मस्जिद में आपने देखा है शंख और घंटी और चक्र? किसी मस्जिद में शंख, घंटी और चक्र का कोई प्रतीक नहीं होता। चक्र, घंटी और शंख ये केवल सनातन का है। सनातन के मंदिरों में ही आपको, सनातनी मंदिरों में आप देखेंगे कि वहाँ चक्र, घंटी और शंख का जो है प्रयोग होता है। तो आज वो तो खुल करके वो चिल्ला चिल्ला के सबूत बयां कर रहे हैं कि भैया यहाँ रामलला है, यहाँ कृष्ण लला है, यहाँ भगवान भोलेनाथ विराजमान थे। उनको तोड़ करके जो बनाया गया है आज वो खुद निकल करके आ रहा है, सामने आ रहा है, पूरी दुनिया देख रही है, देश देख रहा है, बल्कि मुस्लिम कंट्री भी इस चीज़ को मान रही है। आप देखिए कि न केवल अभी बाईस जनवरी को हम लोगों का भव्य रामलला जी का प्राण प्रतिष्ठा हुआ, तो केवल न हमारा देश बल्कि मुस्लिम कंट्री देशों ने भी जो सच्चे इस्लाम को मानने वाले हैं उन्होंने भी स्वागत किया है। लेकिन ये जो बने हुए लोग हैं, ये जो बने हुए लोग हैं, जो कट्टर, जो, जो कट्टरपंथी लोग हैं वो नहीं मान रहे।
अच्छा, अगर हम बात करें विपक्ष की, तो विपक्ष तो अब इस मुद्दे पर भी राजनीति करेगा। विपक्ष को तो राजनीति कहीं ना कहीं
विपक्ष का काम केवल राजनीति करने का है। विपक्ष हमारे, हमारी चीजों को अगर सही बोलने लग जाए, विपक्ष ने तो एक समय बोला कि राम तो काल्पनिक हैं, विपक्ष ने तो राम जी को भी काल्पनिक बोला था, आज वो क्यों जय श्री राम कहने पे मजबूर हैं भाई?
भैया, ज्ञानवापी वाले मामले में जो कल हिंदू पक्ष को जीत मिली है, उसके बाद वहां पर कोर्ट ने आदेश दिया कि सात दिन के भीतर भीतर पूरी विधि विधान से पूजा करानी चाहिए। तो आप क्या विपक्ष है और जो वहाँ का जो दूसरा पक्ष है वो इस पर कुछ कार्रवाई करेगा अभी?
देखिए, विपक्ष विपक्ष का काम है हमेशा जो है हमारी जो एक भारतीय जनता पार्टी है ना, हमेशा विपक्ष उसके खिलाफ चलता है। और हमारा जो हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी नरेंद्र मोदी जी ने जो भी राम मंदिर की जो प्रतिष्ठा की है, वो सिर्फ हमारी बीजेपी सरकार के राज में हो सकती है। सत्तर सालों से कांग्रेस ने ग्यारह ग्यारह बारह बारह वकील खड़े कर दिए, सिर्फ किस लिए राजनीति करी कि हिंदुओं को आगे नहीं बढ़ने देना चाहिए। हमेशा उन्होंने मुस्लिमों को सपोर्ट किया है और हमेशा ही कांग्रेस ने जो सत्तर सालों से केस रोके रोक के रखा था, बीजेपी सरकार आने से जो हमारी जो यहाँ पर ये कई ऐसे मुद्दे हो रहे हैं, जैसे कि जम्मू कश्मीर से तीन सौ सत्तर हटा दिया और हमारी जो हमारी अपनी एक आस्था थी राम भगवान की, वो हमारा मंदिर बनवा दिया। और कई ऐसे मुद्दे हैं जिस पर भी मोदी जी और काम कर रहे हैं, जैसे भैया ने उन्होंने बताया, और मंदिरों के बात चल रही है और मंदिर।
भैया ने तो 16 मंदिरों का नाम बता दिया। अच्छा, अगर हम बात करें दो हज़ार चौबीस के लो, लोकसभा चुनाव, क्योंकि आप क्योंकि बिल्कुल समय नज़दीक चल रहा है, तो लोकसभा चुनाव में क्या लगता है क्या माहौल रहेगा?
बिल्कुल इस बार बहुत पूर्ण पूर्ण बहुमत से, बल्कि मैं तो समझता हूँ इस बार 400 से ऊपर की बहुमत से हम लोग जीतने जा रहे हैं और इस बार जो है हम 50 परसेंट वोट ला रहे हैं पूरे भारत में, 50 परसेंट।
तो अगर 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 हम बात करें सत्ताधारी पार्टी की, तो अगर सत्ताधारी पार्टी के पास इतना आत्मविश्वास है तो विपक्ष कहाँ जाएगा? विपक्ष भी तो कहीं ना कहीं रहेगा।
देखो भैया, विपक्ष का काम, विपक्ष कल भी वही था, विपक्ष विपक्ष का काम है केवल आपस में लोगों को फूट डालना, राज करना। उनकी वो पॉलिसी जनता समझ चुकी है और आने वाले लोकसभा चुनाव में बीजेपी, भारतीय जनता पार्टी बड़े आराम से जीतेगी, बहुत पूर्ण बहुमत से जीतेगी, कोई इसमें किंतु परंतु है ही नहीं।
अच्छा,
बिल्कुल राम मंदिर हम लोगों की आस्था का प्रतीक था। हम लोगों ने आज से आप पहले, आप आज से आप 2014 में जाइए तो 2014 में लोग बाग कहते थे कि भैया हमारे को केवल मोदी जी राम मंदिर बना के दे दे, हम सब कुछ न्यौछावर कर देंगे, पूरा जीवन मोदी जी को सौंप देंगे। बिल्कुल है, आज भी उस बात पर अटल है। राम मंदिर हमारी आस्था का प्रतीक था, राम मंदिर, भव्य राम मंदिर का निर्माण हुआ 2024 में मोदी जी हैं, कोई है ही नहीं। विपक्ष का काम शोर मचाने का है। विपक्ष तो हमेशा ही पूछता था कि भैया तारीख कब बताओगे, तारीख कब बताओगे। हम लोगों ने तो ढोल नगाले बजा करके उनको बता दिया कि भैया तारीख आ गई है बाईस तारीख की, निमंत्रण भी भेजा।
निमंत्रण भी भेजा था।
उन्होंने राम को स्वीकार नहीं किया, उन्होंने मंदिर में जाने अपना अपमान समझा।
जी
कोई बात नहीं, यही जनता, यही पब्लिक, ये इतने लाखों लोग यहाँ हैं। आज केवल उत्तर पूर्वी की मैं बात करूं तो ये लाखों लोग उनको जवाब देगी, सब राम भक्त हैं। राम से बैर रख करके तो रावण नहीं रह पाया, आप तो सत्ताधारी पार्टी हो भैया, आप कहाँ रहोगे, आप भी चले जाओगे।
एक मेरा ये सवाल है, रा, राहुल गांधी रा, राहुल गांधी को कोई सीरियसली क्यों नहीं लेता है?
आपको क्या बताऊँ अब राहुल गांधी को कहे जो हमारे इष्ट देव श्री राम लला के सारे वंशज हैं हम, उनका उन्होंने नोटिस एक्सपायर कर दिया, तो हम क्या कहे? मैं एक ही बात कहना चाहूँगा, मोदी योगी राम के और वही हमारे काम के।
अच्छा,
हाँ ऐसी जरूरत है, ऐसे ही पाँच साल और सरकार बन के यूपी में काम कर दी तो दिल्ली हम नहीं आएंगे कभी भी जीवन में।
हाँ, अच्छा, ऐसा क्यों?
हाँ क्योंकि सब चीज़ की सुविधा वहाँ हो गई है, ऐसी कोई सुविधा नहीं, सब चीज़ का बिजनेस से लेकर गाड़ी घोड़ा वालों को लेकर सब लोग का सुविधा हो गई है इसमें।
अरे यूपी में तो लोग यूपी में तो विपक्ष बताते हैं कि भैया विपक्ष से अगर बात करें विकास से ज़्यादा तो वहाँ पर सांड घूम रहे हैं रोडों पर।
कहने वाले कहने दो, अखिलेश भी कहे थे, कांग्रेस भी कहे, सब कहे थे, उनको कहने दो।
जी। हाँ। जी। अच्छा।
हाँ, और भगवा फिर से लहरेगा, ये पक्का वादा है।
भगवा फिर से लहरेगा। जी भैया क्या कहेंगे?
विपक्ष को दिखाई दे रहा है कि अब की बार जो है अगर भारतीय जनता पार्टी, वो तो सभी को पता है भारतीय जनता पार्टी चुनाव जीतेगी और बहुत ज़्यादा ज़्यादा सीटों से चुनाव जीतेगी।
हाँ। हाँ।
अब की बार 2000 जो अभी बहुत जल्दी में जो लोकसभा चुनाव हैं और दिल्ली में विधानसभा चुनाव भी हैं, तो मेरी अपनी राय है कि सभी एक बार दिल्ली में भारतीय जनता पार्टी बीजेपी की सरकार बनाएं।
हाँ। हाँ हाँ। हम्म।
जो हमारी के, केंद्र सरकार तो खैर रहेगी रहेगी अभी, लेकिन दिल्ली में जो सरकार इस टाइम है ना, उसकी जगह एक बार भारतीय जनता पार्टी का कोई सीएम बनाए, बाद ज़्यादा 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 वोटें देके हमारा चाहते हैं जी केजरीवाल जी क्या काम कर रहे हैं, केजरीवाल जी कई नेता तो जेल में बंद पड़े हैं।
मतलब केजरीवाल भी काम नहीं कर रहे हैं क्या? हाँ। हाँ।
मैं एक आम आदमी में ज़्यादा खैर कहना नहीं चाहता, केजरीवाल जी कई नेता जेल में बंद पड़े हैं।
आम आम आप आप तो आम आदमी पार्टी, उनकी तो पार्टी का नाम आम आदमी है।
मैं आम आदमी हूँ खुद, उनके आम आदमी पार्टी का नाम उन्होंने दे के ना आम आदमी को तो कर दिया साइड में और खुद अपनी खुद अपनी हवेली खुद अपनी हवेली बना दी।
हाँ।
और बात रही विपक्ष की, तो
एक ही नाम, जय श्री राम।
बात रही विपक्ष की, देखो विपक्ष में कहना चाहूँगा मैं, यूपी में समाजवादी पार्टी रही, बदमाशी चली, मायावती जी आई जब भी बदमाशी रही, दो साल से योगी जी बैठे हुए हैं, जिसने भी किसी ने बदमाशी दिखाई योगी जी ने उनको सबक सिखा दिया।
जी। जी।
कुछ साल पहले मथुरा से आ रहा था, रात के समय पंचर हो गया, तो वहाँ पर दस मिनट बाद ही पीसीआर आ गई, उन्होंने बोला कोई सहायता चाहिए, हेल्प चाहिए तो हमें बता दो। तो ये योगी जी के आने से और मोदी जी के आने से देश का विकास हुआ है और अब बहुत जल्दी में लोकसभा चुनाव है, ज़्यादा से ज़्यादा मोदी जी को वोट दें और देश का विकास करें। और कुछ टाइम में ना ये जो है कांग्रेस हुई, साइकिल हुई, लालटेन हुई, जितनी भी पार्टी हैं, ये चुनाव छोड़ देंगे या कुछ अपना दुकान खोल के बैठ जाएंगे।
हाँ हम देखिए आपको पूरा एक माहौल दिखा रहे थे और हमारे साथ यहाँ पर कुछ महिलाएं भी मौजूद हैं। जी मैम, कहाँ से आई हैं?
यहीं से साढ़े तीन पुश्ते से।
अच्छा अच्छा। तो अभी तक जैसे आपने टीवी पे देखा होगा, आज आज गुरुजी आपके यहाँ आए हुए हैं, तो कैसा माहौल है यहाँ का?
बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा माहौल है, बहुत ज़्यादा।
अच्छा। अच्छा, अगर हम बात करें कि अभी जैसे राम मंदिर बना, फिर कल ज्ञान वापी पर भी फैसला आ गया कि वहाँ का जो तहखाना था उस पर अब वहाँ पूजा हो सकती है, जो अभी तक इतने विवादों में था, तो क्या लगता है आने वाले समय में क्या माहौल रहेगा?
की बारी आएगी अब।
हाँ अच्छा ही है, जो भी अच्छे रहेगा।
अच्छा।
पूजा हो रही होनी
हाँ।
जी जी।
शुरू हो गई। शिव जी की पूजा होनी शुरू हो गई अब मथुरा की बारी है।
अच्छा, मथुरा की बारी है।
हाँ बिल्कुल, अब बीजेपी सरकार आएगी अब के लोकसभा में।
तो मतलब जो लोग नारा कहते थे कि अयोध्या तो केवल झांकी है, मथुरा काशी बाकी है, तो ये ये पूर्ण हो रहा है।
होगा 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 होगा।
हैं? अच्छा, जब आप ये बात कर रही हैं तो बड़ा आपके चेहरे पर एक मुस्कुराहट नजर आ रही है, तो मैं उस बात को कहीं ना कहीं समझ सकता हूँ कि आप उस भक्ति में कितनी लीन हैं।
लीन है, बिल्कुल बिल्कुल लीन है, राम जी के भक्त हैं हम लोग।
हाँ? अच्छा, और 2024 में कौन आएगा फिर?
हाँ। अब तो यही मोदी सरकार, मोदी जी आएंगे, बीजेपी की सरकार आनी है।
अच्छा, क्या क्या कुछ ऐसा खास है? मैं क्योंकि देखिए हर तरफ मोदी मोदी के नारे तो लगते ही हैं, पर अगर हम पूछेंगे क्योंकि हम महिला हैं तो महिलाओं के लिए ऐसा क्या कुछ खास हुआ है जो महिलाओं के दिलों में भी मोदी जी की इतनी जगह है?
हर जगह अच्छा काम किया है इन्होंने, बहुत बहुत काम किया है, बहुत काम किया है मोदी जी ने।
हाँ
अभी देखो राम प्रतिष्ठा हुई है, प्राण प्रतिष्ठा हुई है, और ये शंकर जी का ये ज्ञान ज्ञान जिनमें भी हाँ सुलझ गया है, वहाँ भी पूजा पाठ शुरू हो गई है।
जी जी, ज्ञानवापी वाला मामला समझ गया। जी
आज आज रात से हुई, कल रात से हो गई थी, और अब काशी की बारी है।
जी जी,
मत काशी तो हो चुका, मथुरा की बारी है।
मथुरा की बारी है।
हाँ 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 बिल्कुल, जय श्री राम बोलो।
तो यहाँ यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से माहौल है। महिलाएं भी खुश हैं। अगर हम बात करें यहाँ जो हर वर्ग खुश है, और जो वर्ग खुश क्यों ना हो, क्योंकि जिस प्रकार से भक्तिमय का माहौल है। bageshwar dham से यहाँ पर पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री यहाँ पर आए हैं, कथा सुना रहे हैं। हमारे साथ और भी यहाँ लोग। आप कहाँ से आई हैं?
भजनपुरा से, जमुना ब्यास से।
तो कैसा माहौल है यहाँ का?
बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा, खूब बढ़िया, हाँ खूब बढ़िया।
बहुत अच्छा लग रहा है। दर्शन हो गए हैं? अच्छा, तो आने वाले समय में आप किसको वोट दोगे?
हम तो मोदी जी को देंगे।
मोदी जी को? आंख बंद करके मोदी जी को वोट क्यों?
आँख ना खोल के बंद के सब तरह सब तरह मोदी जी को देंगे।
हैं? अच्छा जी, कहाँ से आए आप?
हम तो यहीं से आए हैं दिल्ली से।
अच्छा, दिल्ली से आए हैं।
जी।
तो जो जो कांग्रेस कांग्रेस है, कांग्रेस का भी तो अपना वोट बैंक है, वो कहाँ जाएगा फिर अगर सब लोग मोदी को वोट दे देंगे?
अब ये उनका लक है जहाँ जाए, हमें तो अपने मोदी जी को ही देना है वोट।
अच्छा, क्या क्या कुछ खास है?
जी।
आप कुछ एक दो लाइन बता सकते हैं कि क्या मोदी जी क्यों अच्छे लगते हैं?
बस यही है, उनमें काफ़ी समझदारी है और अपने भारतवर्ष को एक साथ लेके चल रहे हैं और आने वाले समय में भी वही हम लोगों को एक साथ जुट जुट करके रख लेंगे सनातन को।
जी, मतलब भारत को एक करने की कला उनमें है। जी, हमारे साथ यहाँ काफ़ी छोटे छोटे बच्चे भी हैं। <laughs> बच्चे खैर डर गए, पर यहाँ पर हम हमारे साथ यहाँ पर और भी। जी माँ जी कहाँ से आई हैं?
मैं तीसरे पुश्ते से।
अच्छा अच्छा, तो ये बागेश्वर बा, बाबा जी के दर्शन हो गए हैं?
हाँ। हाँ जी हो गए, बहुत अच्छे हो गए।
अच्छा, और अगर हम बात करें चुनाव की, तो चुनाव में किसको वोट दोगे इस बार आप?
अरे तो आंखें बंद वाली बात है, मोदी जी जिंदाबाद, मोदी जिंदाबाद।
मोदी जी जिंदाबाद।
मोदी जी को कोई हरा ही नहीं सका है, ना कोई हराएगा मोदी को, कोई पैदा ही नहीं हुआ हराने वाला। जो मोदी ने कर दिखाया ना, 500 सालों का किसी प्रधानमंत्री ने कर करा, जो मोदी ने कर दिखाया है। कश्मीर दिलवाया और इधर से ज्ञानवापी का भी झगड़ा हो रहा, वो भी हमारी मतलब हक में हो रहा है ज्ञानवापी भी, और राम मंदिर तो दिला ही दिया, उस पर तो पूरा कब्जा है ही हम लोगों का।
हाँ। जी हाँ। अच्छा। जी।
तो बस और हमें क्या चाहिए? जो मोदी कर रहे हैं ना, कोई नहीं कर सकता।
हाँ।
मोदी को हम एक छोड़ के दस वोट देना, दसवीं भी हमारे जाएंगे। हाँ, मोदी जी हमें इतने अच्छे लगे,
अच्छा।
सारी व्यवस्था कर रखी है मोदी जी ने, कोई कमी नहीं।
आपके आपके बयान में तो बिल्कुल आक्रोश दिख रहा है मुझे कि इस बार बिल्कुल छोड़ना नहीं है।
फ्री राशन दे रहे हैं, इससे बढ़ के और क्या होगा। अट्ठाईस, दो हजार अट्ठाईस तक कर दिया है, कितने सालों से कर दिया फ्री राशन, चार पाँच साल हो गए फ्री खा रहे हैं।
हाँ। जी।
हाँ, उन्नीस से लेके अब अट्ठाईस तक कर दिया, तो और क्या करेंगे बेचारे गरीबों के लिए। बहुत कुछ कर रहे हैं मोदी जी और करेंगे आने वाले समय में भी।
तो हमारे साथ यहाँ पर जो काफ़ी लोग मौजूद थे और आपको एक बार फिर से हम पूरा नज़ारा दिखा दे रहे हैं, जो यहाँ पर आप देख सकते हैं <coughs> कि किस प्रकार का नज़ारा है। और अभी यहाँ पर लाखों की संख्या में श्रद्धालु मौजूद हैं। और अभी अगर हम बात करें तो यहाँ पर किस प्रकार से पूरा माहौल आपको दिखाई दे रहा है। जो अक्सर कहा जाता था कि bageshwar dham sarkar की, अगर हम बात करें, आप देखिए मंच पर देख सकते हैं आप रवि किशन जी मौजूद हैं, निरहुआ मौजूद हैं और मनोज तिवारी मौजूद हैं। तो वो लोग भी यहाँ पर इस कार्यक्रम को एंजॉय करने आए हैं। और हमने यहाँ पर लोगों से बातचीत करी और लोगों ने बताया कि 2024 के चुनाव में क्या माहौल रहने वाला है। ऐसी किसी अन्य जगह से आपको अपडेट देंगे, तब तक के लिए आप देखना ना भूलिए The News15, कैमरामैन गोविंद के साथ। धन्यवाद।